Very good evening guys, Berlin the side. Welcome back to another learning video from TradeLikeBerlin. Friday market के लिए मेरी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे Banknifty और nifty के लिए, वो डिस्कस करने वाले हैं। चलिए, कल के जो लेवल्स दिए थे क्या वो आपके काम आए? Let me know in the comment section. क्या आपको जो लेवल्स दे रहा हूँ वो हेल्प कर रहे हैं? ओके, क्या जो एनालिसिस बता रहा हूँ वो आपके काम आ रही? यार अगर नहीं काम आ रही है ना तो there is no use of hard work ना। ओके, चलिए बिगिन करते हैं वीडियो को एंड uh, सारी चीज़ों को पहले इरेज कर लेते हैं, यहाँ पे चार्ट्स को क्लियर कर लेते हैं, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड, मैं इनको सबको इरेज करता हूँ एंड then उसके बाद चार्ट्स को क्लियर करते हैं पहले, क्योंकि clear charts tells better stories, ऐसा मैं सोचता हूँ, ऐसा मैं समझता हूँ, ठीक है। चलिए चार्ट्स क्लियर हो गए। अब कल क्या डिस्कशन किया था भाई कि लोस अचीव हो रहे थे, लोस अचीव हो रहे थे, लोस अचीव हो रहे थे, तो क्लियर एक वो था, व्यू था मेरा कि कल भी अपन जो राइज है उसको शॉर्ट कर सकते हैं एंड डाउन साइड अच्छा देखने को मिल सकता है। I hope आपने अगर राइज को शॉर्ट किया होगा तो Banknifty एक वक्त पे 400 पॉइंट ऊपर था एंड कहाँ पे क्लोज हुआ है चेकआउट करो, 25 पॉइंट सिर्फ और सिर्फ बचा था। वो भी क्यों बचा? Just because of time. Okay, time जो था वो फॉल को रोक पाया, अदरवाइज फॉल को रोक कोई नहीं पाता, because ये जो लो था ना वो अगर आज अचीव हो गया रहता ना तब मंडे से आराम से अपने को एक अच्छा खासा डाउनसाइड वीक देखने को मिलता। Okay, now the thing is कल का दिन इंपॉर्टेंट होने वाला है। वाई? Because ये जो स्विंग लो है अगर कल अचीव होता है, ओके, अगर ये जो लो दिख रहा है आपको वो कल अगर अचीव होता है तो that means कि जो अपकमिंग वीक है, ओके, अपन अपकमिंग वीक में भी लोअर प्राइसेस को देखेंगे, ये चीज दिमाग में रखनी है। Okay, as of now Friday trending हो सकता है। कैसे ट्रेंडिंग हो सकता है? दिमाग में रखने वाली बात यह है कि ये जो लो है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये ब्रेकडाउन होगा, फॉल अच्छा खासा देखने को मिलेगा कल भी। देखो टेलीग्राम में मार्केट क्लोजिंग होते के वक्त मैंने एक चीज आप लोगों को बोली, क्या बोली कि यूएस मार्केट्स और इंडियन मार्केट्स दोनों एक दूसरे के अपोजिट चल रहे हैं, ठीक है। यूएस और इंडियन मार्केट्स दोनों एक दूसरे के अपोजिट चल रहे हैं। क्यों चल रहे हैं? ओके यार, यूएस मार्केट के टेक्निकल्स पॉजिटिव हैं एंड इंडियन मार्केट के टेक्निकल्स नेगेटिव हैं मेरे हिसाब से। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं, जस्ट अ सेकेंड इरेज करता हूं, एंड यहाँ पे अगर मैं आपको डेली टाइम फ्रेम पर लेके चलूं तो Banknifty को आप देखो, समझना एक चीज को, ठीक है, क्या चीज है वो। Banknifty को आप देखोगे ना तो आपको दिख रहा होगा मार्केट अप जा रहे हैं, वापस से नीचे खींच लिए जा रहे हैं, अप जा रहे हैं, वापस से नीचे खींच लिए जा रहे हैं, अप जा रहे हैं, वापस से नीचे खींच लिए जा रहे हैं। आज भी सेम चीज हुआ, राइज आया, वापस से नीचे आ गया मार्केट। देखो यार, मैं ये नहीं कहता कि एक अपसाइड आना इम्पॉसिबल है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं, ठीक है, अपसाइड आ सकता है, बट the thing is अभी करंट सिनेरियोस क्या कह रहे हैं वो दिमाग में रखना जरूरी है, ठीक है। कल के लिए एक काफी ज्यादा बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल देने वाला हूं, उसको ध्यान पे रखना। देखो यार, ये जो ये जो देखो ये है, ये क्या है, बॉटम है स्विंग का, एंड ये क्या है, टॉप है स्विंग का, ठीक है। इसका जो बीच का एरिया है, मैं हमेशा आप लोगों को बताया हूँ 0.5% फिबोनाची का एरिया, ये जैसे एक लाइन है, इसको 20 से काटोगे तो ये 0.50% हो गई ना, मतलब 50% ये पार्ट है, 50% ये पार्ट है, ओके। अब मैं क्या समझा रहा हूँ उसको थोड़ा सा ध्यान से समझना। दिमाग में रखने वाली बात यह है कि ये जो एरिया है फिबोनाची का, दिखाता हूँ, वेट, ठीक है, अपन ने क्या किया है, सिर्फ और सिर्फ बॉटम एंड टॉप को प्लॉट कर दिया है और कुछ नहीं किया, ठीक है। अब यहां पर ये जो लेवल दिख रहा है आपको, ये लो और ये level, just a second <coughs> sorry, तो अब ये जो लेवल दिख रहा है आपको, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। कल अगर ये टूटता है, ठीक है, तो एक अच्छा खासा डाउन साइड मूव देखने को मिल सकता है। क्यों? क्योंकि ना मैं इसको इरेज करता हूँ, आपको छोटे टाइम फ्रेम पर लेके जाता हूँ, ठीक है। पहली चीज, ये जो है वो प्रीवियस टू डे का लो है, कल का, कल का लो ये हो गया एंड उसके पहले वाले दिन का ये लो हो गया, ठीक है, प्रीवियस टू डे का लो है, पॉइंट वन बेरिशनेस फॉर्म होगा। दूसरा चीज, ये जो लेवल है ये है 0.5% retracement area of the recent swing, ठीक है। इसका मतलब कि मार्केट अगर इसके नीचे आता है तो जो लास्ट अपसाइड मूव आया था, ठीक है, लास्ट जो अपसाइड मूव आया था उसका जो 50% है उससे ज्यादा भी मार्केट लॉस कर चुका है। दैट मीन्स अपने को यहां से एक अच्छा खासा और बीयर्स ऐड हो जाएंगे एंड अच्छा खासा डाउनसाइड देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये एक एक्सपेक्टेशंस। आपको समझने वाली बात यह है, यहाँ पे लॉजिक समझना है, ठीक है। लॉजिक समझने का ट्राई करो कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, ये इंपॉर्टेंट क्यों है, समझने का ट्राई करो मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूँ। देखो यार, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहली चीज तो ये आज का लो है, उसके पहले वाले दिन का लो ये, that means last two day का लो मार्केट ब्रेक करेगा, तो बेसिक सा बात है कि बेरिशनेस फॉर्म होगा, पहला चीज। दूसरा चीज, ये जो एरिया है वो स्विंग, जैसे ये मार्केट स्विंग बना के ऊपर जाता है ना, तो ये जो एरिया है वो 0.5% का एरिया है। दैट मीन्स समझ के चलो आप, ये एक डंडी, ठीक है, आ, इसको मैं 20 से काटता हूं, ठीक है, एंड मान के चलो कि आ, ये जो एरिया है ये बुल्स का है, ये जो एरिया है वो बियर्स का है, ठीक है, एंड मार्केट मान के चलो ऊपर गया है एंड मार्केट अब नीचे आ रहा है, तो बुल्स को यहां से टेक ओवर कर लेना चाहिए क्योंकि 0.5% एरिया आ गया, यहां से एक रिकवरी बननी चाहिए, ठीक है। बट अगर यहां से रिकवरी नहीं बनती है एंड अगर बियर इसको और नीचे पुल खींच लेते हैं, ठीक है, बियर्स अपने साइड खींच रहे हैं, बियर्स अगर और इसको नीचे खींच लेते हैं 0.5% एरिया के नीचे का अगर चला जाता है मार्केट, तो एक अच्छा खासा बेरिश डेवलपमेंट अपने को देखने को मिलेगा, ओके, जहां पे अपने को एक ट्रेंडिंग मूव देखने को मिल सकता है। समझ रहे हो बात को? चलो ये चीज हो गई क्लियर। अब बात समझ लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं उनको नोट कर लेते हैं इंट्राडे के लिए, जो कि आपको काफी ज्यादा हेल्पफुल हो सकते हैं, ठीक है।
चलिए आज की क्लोजिंग पे एक टिक बना लीजिए, जैसा कि अपन डेली बनाते हैं। ओके, मेरी अगर डेली वीडियोस देखोगे ना तो कुछ दिन बाद अपने से ही ये लेवल्स ड्रॉ करने लग जाओगे, मेरा वीडियो भी नहीं देखने का जरूरत पड़ेगा, समझ रहे हो। चलो ये हो गया पहला लेवल। अब दूसरा लेवल हो गया ये जो लो है, ठीक है, इस लो को ध्यान पे रखना है भाई, ये लो ये इंपॉर्टेंट है। ओके, देन उसके बाद जो आपका थर्ड लेवल है वो है ये लेवल। ये एक रेंज है, ध्यान से समझना ये एक रेंज क्यों है, ठीक है। अब ये रेंज बन गई है मेरे लिए फ्राइडे के लिए। कैसे भाई, मार्केट इसके बीच में घूम सकता है मेरे हिसाब से, ठीक है। हाँ, दिमाग में रखने वाली बात यह है कि मार्केट अगर इसके ऊपर जाता है तब मैं इस लेवल को देखूंगा, इसके ऊपर ब्रेक होगा तो एक शॉर्ट कवरिंग आराम से देखने को मिलेगा। ध्यान रखना, जो चीज़ बात को समझा रहा हूँ ना ध्यान से समझो, ठीक है। ये लेवल के ऊपर मार्केट जाता है तो सिंपली अपन अपसाइड मूव देख सकते हैं। ओके, इसके नीचे जाता है तो अच्छा खासा एग्रेसिव डाउनसाइड मूव देख सकते हैं। गैप अप खुलेगा, ध्यान से देखना भाई, गैप अप खुलने वाला है। एंड उसके बाद टेलीग्राम पे अपडेट दे ही दिया था कि रात को शॉर्ट मत करना, ठीक है। क्यों शॉर्ट मत करना, क्योंकि मार्केट टोटली एक दूसरे के अपोजिट है। ओके, इसलिए मैं मना किया था शॉर्ट करने के लिए। नाउ द थिंग इज, ये जो एरिया है यहाँ पे गैप अप खुलेगा, थोड़ा और ऊपर भी गैप अप खुल जाए चलेगा, ठीक है। मान के चलो गैप अप यहीं खुल गया, हालांकि वो काफ़ी ऊपर का लेवल है, मैं, मैं सिर्फ एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है। मान के चलो गैप अप खुल गया ऊपर, अब आपको फिर क्या देखना है, मान के चलो, सॉरी वो ज़्यादा ऊपर हो गया, मान के चलो गैप अप यहीं खुला, ये प्राइस एक्शन देखना इस लेवल पे, अगर बेरिश कैंडल फॉर्म होता है तो डाउन साइड के लिए देख लेना। ओके, बात समझ गए। चलिए, हालांकि इतना बड़ा बैक गैप अप होने वाला है नहीं, गैप अप यहीं कहीं पे होगा। एंड दिमाग में रखने वाली बात यह है कि क्लोजिंग इंपॉर्टेंट होती है। क्लोजिंग पे अगर आप फॉर्मेशन देखो, कैंडल कैसा फॉर्म हो रहा है, ठीक है यार, अलग अलग होता है ना, आप समझो स्ट्रेंथ बता देती है। ये सपोर्ट है, सपोर्ट पे एक ऐसा कैंडल फॉर्म हुआ bearish, that means bears are in control. Support पे यहाँ पर एक कुछ ऐसा कैंडल फॉर्म हुआ, that means bears are not in control, they are booking profit. यहाँ से एक अप मूव देखने को मिल सकता है, समझ रहे हो। मेरी बातों को ध्यान से सुनोगे ना तो अच्छे से समझ जाओगे, बाकी आपके ऊपर है। चलिए फिर से इंपॉर्टेंट समझा रहा हूँ, ध्यान से समझ लेना, फिर nifty पे जंप करने वाले हैं। ओके, यहाँ पे समझना है ये जो एरिया है, ओके, ये जो एरिया मैंने बताया है, यहाँ पे इसके ऊपर मार्केट ओपन होने वाला है, इस पे 15 मिनट की कैंडल क्लोजिंग देता है, 50% शॉर्ट ऐड कर लेना। देन उसके बाद इस एरिया पे 50% शॉर्ट ऐड करना। Okay, and market down side move अगर देगा तो अच्छा खासा ही देगा, कल देखने वाली बात होगी। इसके ऊपर अपसाइड मूव होगा। ओके, ध्यान से बता रहा हूँ, इसके ऊपर सीई, इसके नीचे एग्रेसिव पीई, बात खत्म, समझ गए। चलिए ये दो लेवल्स नोट हो गए, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लेना चाहते हैं तो। कुछ एडिशनल लेवल होंगे तो मैं दे देता हूँ, वेट करो, कुछ एडिशनल लेवल्स जो होंगे मैं ट्राई करता हूँ देने का। Okay, just a second, daily time frame. चलिए पहला लेवल ये हो गया, एंड जो अपसाइड है, अपसाइड के लिए ये जो हो गया ये दूसरा लो। हालांकि मेरे हिसाब से ना ये जो दो जोन्स हैं, ठीक है, ध्यान से समझना भाई, ये जोन और ये जोन, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इनके ऊपर मार्केट अगर इसके ऊपर जाता है तो सी ब्लास्ट करेगा, इसके नीचे जाता है तो पी ब्लास्ट करेगा। That's my expectations. Okay, चलिए अब इनको क्लोज कर लेते हैं एंड अब बढ़ लेते हैं nifty में। हालांकि जो मैं एक्सटेंडेड लेवल देता हूँ यार, मेरे को देने का कोई वो नहीं है, ठीक है, ज़रूरत नहीं है। अगर आप इन लेवल्स के टूटने पर ट्रेड करोगे तो आपको 50 पॉइंट तो आराम से मिल जाएंगे एंड इतना ही टारगेट रखो, इनफ है। चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं nifty. nifty क्या कर रहा है भाई? nifty ने तो पूरे गेंस ट्रेन कर दिए। ओके, क्या हुआ भाई? ये चीज़ तो समझा रहा हूँ ना, अपसाइड मूव आया, अपना लेवल तोड़ा, अपसाइड गया, यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मिल गए, ठीक है। अब अपन ने प्राइस नोटिस किया, मार्केट घूमने लग गया, अपन निकल गए होंगे। ओके, इस कैंडल, इस, इस लेवल के नीचे 15 मिनट की कैंडल क्लोजिंग मिली, फिर देखो क्या फॉल आया, सीधा क्लोजिंग तक फॉल आके रुका, समझ रहे हो? सो दिस इज इंपॉर्टेंट, अपने को देखना जरूरी है, प्राइस को समझना जरूरी है। मैं टेलीग्राम पे लाइव अपडेट देते रहता हूँ, तो आपको I hope कुछ ना कुछ वहाँ से हेल्प मिलती होगी। चलिए अब एक बार nifty के भी जो लेवल्स हैं उनको एक बार इरेज कर लेते हैं एंड बढ़ते हैं आगे। ओके, nifty के लेवल्स कर लीजिए आप इरेज, ये हो गया nifty के लेवल इरेज। अब यहाँ पर देखोगे सबसे पहली चीज़ आपको एक टीएल फॉर्मेशन दिख रहा होगा, ये है एक टीएल फॉर्मेशन, ठीक है, ध्यान से देखो, ये एक टीएल फॉर्मेशन है, टीएल मतलब ट्रेंड लाइन। ओके, यहाँ पे देखो भाई क्या दिख रहा है, 1 2 3 4, अगर ये नॉक देता है ना पांचवी बार गिर जाएगा, ठीक है। और जब ये टीएल गिरेगा, जिस टीएल में 1 2 3 4, चार बार नॉक है, पांचवी बार टूटेगा तो अच्छा खासा फॉल तो देखने को मिलेगा। सिंपल सी चीज है, आएगा रिटेस्ट भी नहीं देगा, सीधे नीचे भागेगा। ओके, तो दिमाग में रखना ये चीज इंपॉर्टेंट है। ओके, अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं वो डिस्कस कर लेते हैं।
Device disconnected.
ये तू कर ले भाई पहले।
You are now connected.
Okay, अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं वो एक बार डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है, देख लो ध्यान से। सबसे पहला लेवल हो गया क्लोजिंग, मार्केट कहाँ खुलता है वो इंपॉर्टेंट है। ओके, देन उसके बाद आ, उसके बाद का जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो है हाई, कब का हाई? आज का हाई, दैट मीन्स थर्सडे का हाई। ओके, मैंने लाइन खींच दी है, नोट कर लेना आप। देन उसके बाद जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो है ये लो, ठीक है, आप ये लो भी ले सकते हो एंड ये लो भी ले सकते हो, ठीक है। मैं नीचे वाला लो रखता हूँ आपके लिए, आपको ज़्यादा ईजी पड़ेगा। चलिए ये हो गए कल के लेवल्स, ध्यान से देख लीजिए, इनको नोट कर लीजिए, सेम इंपॉर्टेंस है।
Price action को नोट करना है इन लेवल्स पे, ठीक है। क्लोजिंग पे मार्केट गैप अप खुलने वाला है, क्लोजिंग के नीचे 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है, पुट बाय करना है, ओके। देन उसके बाद टीएल में थोड़ा सावधान रहना है, यहाँ पे प्राइस एक्शन देखना है। बेयरिश अगर जाता है मार्केट तो समझ लेना कल एक अच्छा खासा फॉल देखने को मिलेगा, okay. The thing is we have to be careful in both the sides, okay, because ये जो मार्केट मोमेंटम बिल्डअप हो रहा है ना, ये शॉर्ट टर्म के लिए बिल्डअप हो रहा है, ओके। यहाँ से अगर डाउन साइड मूव चालू होगा तो कम से कम 1000 पॉइंट का मूव आएगा, ओके। तो समझना इस चीज को। That's it for now guys, see you tomorrow and just want to say together we have to go a long way. Bye bye, take care, and I'm always here for you. Bye bye, take care guys.